हेलो स्टूडेंट्स वेल्कम हेर आगेन और माई चैनल जानका रहे हैं त्माई से अभिलाशी शर्माज का जो टॉपिक बात करेंगे हम अकाउंटेंजी का बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक यह बात होगी आज की लेक्शर में अकाउंटिंग ट्रीट्मेंट विद प्रेक्टिकल प्रॉब्लम्स यह दोनों इश्यूस पर हम बात करेंगे कि यह होते क्या हैं कैसे ट्रीट्मेंट करते हैं और उसकी निमेरिकल प्रॉब्लम को कैसे रिजॉल्ब करते हैं लेट्स मुव हैट बिद मी तो डिसकस आल दीज कॉंसेप्स Students कुछ alerts हैं वो आर बार मैं हर वीडियो में आपको कहता हूँ कि जब भी देखना है किसी concept का वीडियो तो complete देखें till the end शुरू में मत decide करें कि उसमें क्या है क्या नहीं होगा कुछ ना कुछ नया सिखने को मिलेगा फुल सक्रीन करके देखें आप जो इस device को भी यूज कर रहे हो इसके इलावा earphone जा headphone को यूज करें तभी आपको content clearly और पस समझ लगेगा अगर basic contents को जानना है तो A34 और A35 ये दो नंबर की दो अलग-लग वीडियो जो हिंदी और पंजाबी दोनों as a medium of instruction मैंने इस चैनल पर डाली हुई है regarding the different basics of bills of exchange और बहुत detail में वहाँ पर बात की गई है उन वीडियो में जो मैं 34 और 35 की बात कर रहा हूं उनमें जो content basically उसमें involved है वो तो है bills of exchange क्या है प्रोमजरी नोट किसे कहते हैं पार्टीज कौन सी होती है दोनों में different type की पार्टीज जैसे bills of exchange में तीन हैं वो कौन कौन सी है due dates calculation, days of grace, accounting treatment for law of exchange जो basic concepts हैं इसके इलावा discounting of bills from bank ये सारह जो accounting treatment है इसको numerical problem के साथ इन वीडियो में explain किया हूँ है तो उनको जरूर देखें अगर आपको in content के वारे में knowledge नहीं है तब ही आज का वीडियो भी आगे समझ रहे हैं तो आज के वीडियो में बात करते हैं जो अभी तक मैंने bills of exchange के regarding basic transactions करवाई हैं उसमें आपको बता दू के bills of exchange में तीन parties होती हैं draw, dry and pay draw bill code लिखने वाला, dry उसको acceptance देने वाला, pay जिसको final payment मिलनी है वो draw भी हो सकता है, कोई third party भी हो सकता है मालो हमारे पास दो parties है, x and y, x as a dry and y as a dry सबसे पहले x ने good sale की credit, y को entry क्या होगी, अब तक आपको आती होगी यह मैं यह समझ रहा हूँ, y's account debit to sales account उसी तरह से dry ने purchase की थी, क्योंकि x ने sale की, तो y ने purchase की उसकी books में purchase की entry आ जाएगी, purchase is account debit to x's account एक ही time में हम दोनो businessmen की books जा दोनो persons की books को दिखा रहे है when acceptance is received, जब वस्तों एक credit sale की है तो जो drawer है जिसने पैसे लेने है, वो dry पर एक bill लिखता है जब उसकी acceptance, उसकी सहमती कि में हम इने पैसे देने हैं, dry दे देता है तो लीगल document बन जाता है, उस condition को हम कहते है when acceptance is received तो x के लिए जब acceptance मिली drawer को, तो entry one की bills receivable account debit to y y ने acceptance दिया है, तो y के लिए वही bills payable बन गया x account debit to bills payable, एक तरफ narration बन की being acceptance received और दूसरी तरफ being acceptance given, समझ लगी बादा आगे बात करते हैं, अगर bill को due date तक majority date तक यह सब क्या होते हैं अगर आपको नहीं समझे रहा है, मैं बार बार करा रहा हूं 34 और 35 नमबर वीडियो जरूर देखें अगर due date तक bill को drawer ने अपने पास रखा तो उसको पैसे मिल जाएंगे तो drawer ही pay होगा जिसको पैसे मिलेंगे तो entry बन की, on the maturity और जब time आएगा payment का cash account debit to bills receivable drawer की books में क्यों पैसे मिलेंगे, क्योंकि dry ने payment की थी dry की books में क्या हो जाएगा, bills payable account debit to cash cash जा रहा है, और उसकी liability खत्म हो गई है जो bills payable के लिए बनती थी समझ लगी बात, तो आगे चलते हैं इसके इलावा मैंने इसकी पहली वीडियो में जिसके regarding practical problem की है, वो ये case भी था कि अगर bill को dry द्वारा उसको पहले पैसे चाहिए वो bank से discount करवा लेता है, bank as a interest उसमें से कुछ पैसा काट लेता है, that is a loss for the dryer but उसकी cash की जरूरत पूरी हो जाती है क्योंकि bill of exchange में पैसे उसको बाद में मिलने होते हैं उसको अजानक पैसे की जरूरत है तो उस हालत में accounting treatment क्या होता है पहली दो entries तो same है, जो मैंने पहले बताई goods, credit, sale की हैं और acceptance मिल दे जब acceptance मिली, तो ड्रार के लिए bills receiveable account debit to B, अब हमेंने parties A और B माल लिए कि एक draw है, एक रिष्पावन है drive A ने good sale की B को, तो B's account debit to sales B ने purchase कर ली, इसका मतलब purchase account debit to A's account B की books में ऐसी entry होगी, उसके बाद B ने acceptance दे दी, फिल पर, तो उसकी books में entry बनगी A's account debit to bills payable account तो bills payable उसके लिए अब liability बनगी है, तेंदारी और A के लिए draw के लिए वही bill जो वही bill of exchange क्या बनगेगा एक asset है जा bill receivable क्योंकि उसको पैसे मिलेंगे उसके साथ, bill receivable account debit to B's account अब draw A को अचानक पैसे की जुरूरती, वो bank के पास गया और bill को discount कर वा लिया जब वो discount कराएगा, तो drive की books में entry होगी, bank account debit, discount account debit to bill receivable draw को due date से पहले पैसे की जुरूरता है वो bank के पास चले जाता है और bank उसको discount कर देता है उस हालत में dry को इसमें कोई इतराज नहीं होना चाहिए, dry की books में कोई entry नहीं आएगी, clear उसके बाद maturity का time आया जब bill की payment करनी थी तो dry की books में dry ने क्या कर दी payment कर दी, वही जैसे पहले करता है bills payable account, debit to cash account clear हो गया, लेकिन उस हालत में dry की books में अब दुबारा entry नहीं आएगी क्योंकि उसको पैसे पहले ही मिल चुके है, उसने bank से करवा ली थे discount bill को और उसको cash मिल चुके है तो उस हालत में दिहान रखें इस बात करता जो payment है सीधी bank के पास चली जाएगी, यह है accounting procedure अगर bill को discount करवाया हो तो उस हालत में ऐसे करते हैं इसके regarding जो मैंने अभी तक discuss किया complete videos हैं दोनों, उसमें numerical questions भी हैं, अब आगे वढ़ते हैं क्योंकि आज का जो topic है उसको करने के लिए जो पहले मेंने बताया आज, वो समझना जरूरी था When bill is endorsed यह होता क्या है bill को endorse कर देना What is endorsement of bill यह exam में generally theoretical question भी बन जाता है endorsement means the transfer of bills of exchange or promissory not to another person the person receiving the bill of exchange or promissory not becomes authorized to receive the payment the person who transfer the bill of exchange or promissory not is in favor of another person is called endorser the person to whom bill of exchange or promissory not is endorsed is called endorsing ध्यान से इसको break up करके समझते हैं छोटे छोटे हिस्सों में bill का endorsement होना क्या होता है कई बार क्या होता है basic समझो इसका जैसे ड्रार ने ड्राइस से पैसे लेने है ऐसी ड्रार ने जो भी कोई पार्टी है उसने किसी के पैसे देने भी हो सकते है मालों किसी से पांच जार लेने है आगे उसने पांच जार किसी का देने है उसके पास bill of exchange आया हुआ है acceptance के बाद तो वो क्या करता है उस bill of exchange को किसी third party के नाम पर transfer कर देता है उस position को हम endorsement of bill of exchange कहते है endorsement means the transfer of bill of exchange to the name of another person किसी और व्यक्ति के नाम पर और जो transfer करता है जिसको हम draw कह रहे हैं उसको endorsement की condition में कहते है endorser और जिसके favor में उसको endorse किया जाता है बिलको उस व्यक्ति को कहते हैं इंडोर्सी ध्यान रखो ये इंडोर्सी और जिसने transfer किया वो endorser अब बिल को endorse कर दिया तो final payment आवे endorse को मिलेगी समझ लगा जिसके favor में endorsement की है इस सारे process को endorsement of bill of exchange कहते है bill of exchange को endorse कर देना transfer कर देना किसी third party के नाम पर इसका accounting treatment क्या है उसको समझने से पहले एक फॉर्मेट देना specimen of bill of exchange मालो ये bill of exchange है एक party ये है जो drawer है जिसने bill लिखा था और उसने bill को जिससे उसको acceptance मिली पार्टी वो है C drive उसने C को order किया 4 months after date ये जो date उपर लिखी हुई है 7th April 2050 इस date के 4 मीने बाद pay to Mr. B एक third party है Mr. B जिसको हम pay कहेंगे अब नया pay बन गया जिसको पैसे मिलेंगे final payment sum of rupees 10,000 for the value received Mr. B को 10,000 रपे की payment कर दी जाए जिसकी value आपको प्रापत हो चुकिया किसको प्रापत हो चुके C को इसको इस प्रसेस को हम endorsement का प्रसेस कहते है क्योंकि बिल का अब जो final bearer है वो Mr. A नहीं रहा payment A के पास नहीं आएगी payment आएगी B के पास that is our endorsement तो हम और detail में समझते हैं graphical formation बना के इसको देखो दिहान से draw है मालो एक A क्योंकि उसने credit sale की थी B को अब पैसे लेने है B से documentary proof बनाने के लिए उसने below of exchange नाम का document बनाया और उसको acceptance के लिए B के पास भेज दिया B draw है, acceptor है, payer है उसने पैस होगी final payment करनी है कोई भी नाम दे सकते हो उसने उस पर acceptance दी acceptance receive किसको होगी A को तो below of exchange एक legal document बन गया इसके बाद अब उसने C को पैसे देने थे आगे A ने, third party थी कोई तो उसने bill को endorse कर दिया C को, अब C नया bearer बन गया उस bill का पहले तो A था bearer, bearer जिसके नाम पर payment होनी है, अब नया bearer को बन गया, C और pay भी कह सकते हैं, हम इसको नया bearer बन गया, क्योंकि इसको payment of A को नहीं मिलेगी, अब payment किसको मिलेगी, C को, because the endorsement process is completed अब जब dry payment करेगा तो dry जो B है अब payment कर देगा, C को अब A के पास पैसे नहीं आएंगे, that is the complete process of endorsement of bills for accounting treatment क्या है पहली दो entries हो, वैसी जब good sale होंगी मालो दो parties है, A and B एक A, B, A draw है, B draw ही है B को good sale की B account debit to sale, B ने purchase कर ली, purchase account debit to A, आज मैं तीन बार बता रहा हूँ, आज इस वीडियो में ये entries जब bill लिखा acceptance मिलगी, तो वही entry bill receivable account debit to B's और A account debit to bills payable अब आगे का process जो आज से लिए है, वो है endorsement उसने आप bill endorse कर दिया C को तो A जो draw है उसने किया, उसकी books में entry हो जागी, C is the account debit because C is the receiver, और bill receivable जो उसकी assets की, वो बाहर से ली गई what goes out credit समझे लागा, cash account debit to bills receivable account, being bill endorsed to C, C को bill receivable receive हो गया, bill receivable account debit to A's account, clear, because A is the giver पर dry की book में उस position में कोई entry नहीं आगी क्योंकि dry को इसमें कोई तराज नहीं है वि उसने bill किसको endorse किया a maturity date when payment is made on maturity तब अव ड्रायर को payment नहीं मिलेगी no entry in the books of dry payment किसको मिलेगी, endorse को payment करेगा कौन वही dry जो पहले करता है, bill payable account debit to C, इसने payment कर दी क्योंकि bill payable इसकी liability थी और cash किसको परापत हुआ फिर अब इस वार, endorse को cash account debit to bills or C, वेवल इसके लिए वो bill or C, वेवल था और dry के लिए क्या था, वो bill payable, समझ लगी में रिवाज ये है accounting treatment इसका अब इसको एक example के साथ करते हैं एक्स ड्राज अब इसको अक्सेप्ट कर लिया एक जनवरी दो हुजार बीस को एक्स इंडोर्स इट उन फोर्स जनवरी 2020 तो इस ग्राइटर जैड एक्स ने आगे वही बिल अपना क्रेडिटर था जिसको उसने पैसे देने थे उसको वह इंडोर्स कर दिया अब हमने बुक्स में एंट्रीज करनी है एक्स वाइ और जैड तीन पार्टिस है तीनों की बुक्स में इसमें समझो एक्स कोने ड्राइ वाई कोने ड्राइ जिसने acceptance दिया है जो payment करेगा और जैड कोने endorse ही जिसके favor में bill endorse किया गया और payment आव जैड को मिलेगी bills of exchange की process में because endorsement is there सबसे पहले bill लिखा गया acceptance मिलगी entry क्या बनगी bill receivable account debit to y आप सोचो को यहाँ sale purchase की entry नहीं है अगर उपर दी होती तो हम sale purchase दिखा लेते आप सिधा bill of exchange की acceptance हो रही है आप वहाँ से शुरू कर लिया question को bill receivable account debit to y's account और y की books में क्या बन जेगा access account debit to bills payable एक तरफ being acceptance received x की books में उधर acceptance दी है तो being acceptance given y की books में और endorse ही अभी नवालों नहीं होगा no entry अब 4 January को bill को endorse कर दिया z की favor में z account debit to bills receivable bill receivable जा रहा है बाहर what goes out credit real account में z personal account है z is a receiver उस bill को receive करने वाला को नहीं है z, z account debit to bill receivable account और dry की books में कोई entry नहीं आएगी दियान रोखो क्योंकि dry को कोई impact नहीं पढ़ने वाला being bill endorsed to z क्योंकि bill z को endorse किया गया अब z को bill endorse किया तो z की books में bill receivable आ रहा है उसके पास bill receive वाल अकाउंट debit to access the account, access the giver अब payment का time आया है पहले due date निकालेंगे तीन मीने बाद bill की payment होनी है एक जनुरी के बाद तीन मीने बाद रहे है एक एपरल को पर उसमें तीन दिन grace के add करते हैं आपको बताया हुए मैंने जब पहले वीडियो से है एपरल 4 बन गया days of grace add करते हैं due date के लिए तो payment कर दी पहले किसने payment की वाई ने bill pay वाल अकाउंट debit to cash तो bank भी लिख सकते हैं उससे फर्क नहीं बढ़ता अब Z को payment प्राप्त होगी cash account debit to bill receive available अब dryer की books में कोई entry नहीं आएगी because the final pay is indoor CZ समझ लगा क्योंकि आप payment उसको receive ही है तो student दे एक और condition होती है bill of exchange में when will is sent to bank for collection कहीं वार जो business man है वो billों की क्योंकि उसके पास billों के धेर होते हैं खुद collection नहीं करते हैं वो कहते हैं bank को bill भेज देते हैं कि bank उनके बहाँ पर bill collect करेगा और उसके account में क्या कर देगा डाल देगा भी जमा कर देगा उसके account में अब उस हालत में क्या होता है bank free में तो करेगा नी bank उसमें इंटरस्ट जा अपने charge काट लेता है और बाकी payment उस वेक्ति को देता है जो bill का bank for collection मालो इसको हम treat करते हैं तो general entries क्या होगी जो पहली entries है वो तो as it is बिल आ गया acceptance मिल गी वो आपको पता है अब बिल x जोड पार्टी है मालो ड्रार उसने जो y से bill मिला हुआ था acceptance मिली थी उसको किसको भीज दिया bank को bills sent for collection या bill for collection account debit to ber account bill receivable account bank को भेज़ दिया bills sent for collection account debit to bill receivable bill receivable चला गया business से बाहर bank के पास maturity का time आया जब date of maturity आई payment का time आया वाई ने payment कर दी बिल्स पेवल अकाउंट या bank अब payment drawer के पास नहीं जाएगी payment कहां जाएगी भी जिसके पास bill था bill drawer ने किसको भेज़ दिया bank को bank ने payment collect करके उसके account में डाल दी तो entry किया बनगी bank account debit to bills for collection किसके account में डाली drawer के account में क्योंकि drawer ने भेज़े इसलिए थी तांकि उसके भेहाप पर बिलों की collection करके उसके account में डाल दी clear होगी ये बात students आगे इस बात को समझो तो complete transactions क्या बनगी अगर समझे सबसे पहले goods sale की जाएंगी तो sale और purchase की entry डाल ले जाएगी और जब acceptance मिलेगी तो acceptance की entry आज 3-4 वह हम कर चुके है उसके बाद bill को अगर bank को collection को भेज जा ता bill for collection account debit to bill or see पर जब payment होगी तो bank account debit to bill for collection account और ये payment गर देगा drive, bill, payable account debit to cash ये है complete procedure समझा ही मेरी बात ये revision के लिए आप ने बताया कई बार क्यों bank free में तो करेगा नहीं bank generally अगर question में नहीं भी दिया होता practically क्या होता है bank उसमें से कुछ पैसा काट लेता है as our interest क्योंकि वो काम कर रहा है पहले पेम उसके बहाब पर collection करके उसके account में पैसे डालता है these one is known as collection charges तो जो ड्रार की books में पांच ज़ार का बिल था मालो bank ने 100 रूपिज collection charges का लिए अब पैसे तो कम जमा हुए न तो ड्रार की books में charges दी होना है तो हम ऐसे entry करेंगे being bill collected by the bank bank ने bill collect करके उसके account में डाल दिया इसका मतलब यह अब एक question देखते है x on y a bill of exchange for three months for five thousand which one is accepted by y on first January 2020 x ने y पर bill लिखा ती मीने का पांच ज़ार का जो y ने accept कर लिया एक January 2020 को x sent the bill to his bank for collection on April 1st April 1st को उसने bill bank को भेज़ दिया collection के लिए on due date the bill is duly met जब due date आई payment का time आया bill की payment भी होगी duly met का मनलो जाता है सम्मान के साथ उसका payment कर दी गई and get information from the bank और bank से information भी मिलगी कि payment आगी अब हमने x और y की books में entries करनी है x ड्रार है और y को ने dry अब क्योंकि x ने bill लिखा और y ने acceptance दिया है तो x के लिए bill receivable account डेवि to y's account y ने acceptance दिया है तो x's account डेवि to bills payable account y ने पैसे देने थे उसके लिए वही bill of exchange के आप आज़ेगा bills payable और x के पास पैसे आने है वही bills of exchange है वह आन जाएगा bill receivable अब bank को भेज़ दिया 1st April को collection के लिए bill sent for collection account debit to bills receivable account 5000 dry की books में तब कोई entry नहीं होगी अब bank ने जब due date आई वह बनती है 4th April क्योंकि 3 महिने एड़ करके 3 महिने की date थी bill की लिखा हुए ना for 3 months 3 महिने बाद payment हो नहीं है 1st January को लिखा 3 महिने बनगे 1st April उसमें 3 दिन grace के एड़ करते है तो 4th April due date आगी bank account debit to bills sent for collection account due date को पैसे bank में जमा होगे उसके account में और information आने के बाद उसने पनी books में 4th April को transaction कर दी क्यों आए यह जे bank में पैसे क्योंकि why ने payment की थी why is the drive उसने payment करनी है pair है वो payment करने वाला उसके लिए एक normal entry है जैसे वो bill payable की करता है bill payable account debit to cash या bank account clear student यह है complete process so I think the whole process is quite clear bill of exchange के जो basic concepts है 34 number वीडियो में है 35 में आप देख सकते हो discount के regarding numerical problems के regarding और जो आज की वीडियो है उसका जो हिस्सा आपको समझ नहीं लगा अब उसको देखें दुबारा से नीचे comment box में comment दें अगर आपका concern I will try to answer there इस channel पर accountances related बहुत सी वीडियो पहले भी है economics और commerce की दूसरे subject से related videos already यहाँ पर exist कर रही हैं और साथ में motivational videos भी है तो students I think the whole concept is quite clear जो यह video है इसको भी देखें पहली video को और content को समझने के लिए यूज करें और आने वाली videos का इंतिसार करें till then thank you very much